आज जो मास्क हम बनाने वाले हैं ये पहनने के बाद बिल्कुल भी फ्लैट नहीं बैठता। ये एक रूम क्रिएट करता है जिससे हमें बिल्कुल भी सांस लेने में तकलीफ नहीं होगी। और एक ज़रूरी बात, ये मास्क बनाना बहुत बहुत आसान है, ये आपको वीडियो देखने के बाद पता चल ही जाएगा।
नमस्ते, मैं हूं उज्ज्वला और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारा हिंदी चैनल creative fashion में। यहां पर आप सिलाई से जुड़े सभी वीडियोस फ्री में देख सकते हो।
इसके लिए कोई भी बचा हुआ कपड़ा आप यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये कॉटन के दो पीसेस लिए हैं जिसकी लंबाई 11 इंच है, बच्चों के लिए 9 इंच रखिए, और चौड़ाई 5.5 इंच है, बच्चों के लिए 4.5 इंच रखिए। अब इन दोनों पीसेस को इस तरह से मोड़ कर लेना है। अब यहाँ पर बस हमें एक ही नाप ध्यान रखना है, वो है डेढ़ इंच, मतलब 1.5 इंच। तो यहाँ से पर मैंने 1.5 इंच मतलब डेढ़ इंच पर मार्क किया तिरछे में। अब वही डेढ़ इंच मैंने पकड़ा है इस साइड में भी और यहाँ पर भी मैंने मार्क किया है। अब वही डेढ़ इंच का नाप मैंने पकड़ा है और इस साइड में भी मैंने मार्क किया है। तो तीनों और मतलब यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर मैंने डेढ़ डेढ़ इंच का मार्क किया है। जहाँ पर हमने डेढ़ डेढ़ इंच का मार्क किया है वहाँ पर हम इस तरह से गोलाई बनाएंगे। तो बच्चों के लिए यही नाप आप एक एक इंच रखिए। अब वही डेढ़ इंच पकड़ना है और सेम यहाँ पर भी मार्क करना है और यहाँ पर भी। तो बच्चों के लिए यहाँ पर भी आप एक एक इंच पर मार्क कीजिएगा। दोनों साइड पर हमने डेढ़ डेढ़ इंच पे मार्क किया है, तो यहाँ पर भी हम इस तरह से एक लाइन बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर कोई भी अलग नाप नहीं है, सिर्फ डेढ़ इंच का नाप ध्यान में रखिए। अब बस यहाँ पर हमें तीन इंच का मार्क करना है,
बच्चों के लिए ढाई इंच रखिएगा।
तो यहाँ पर मैंने सीधी लाइन बना दी। अब यहाँ से यहाँ हम इस तरह से गोलाई देंगे, एक छोटी सी यानी हल्की सी गोलाई देनी है और बस हो गया मास्क का ड्राफ्टिंग। अब हम इसका कटिंग करेंगे। तो बहुत ही सिंपल मास्क है, बस दो ही नाप ध्यान में रखने हैं, एक है डेढ़ इंच का और एक है तीन इंच का। तो देखिए जैसा मार्क किया है वैसा हमने कटिंग कर दिया। अब देखो यहाँ से हमें थोड़ा सा शेप देना है, बस इस तरह से। अब ये शेप हमें क्यों देना है, क्योंकि ये वाला जो हिस्सा है ना वो हमारे चिन के ऊपर आता है, मतलब नाक के नीचे का हिस्सा है। तो यहाँ पर इस तरह से गोलाई देंगे तो ये बहुत ही वेल फिट बैठा है। अब देखो यहाँ पर ये वाला हिस्सा नाक और आंख के पास आता है। अब मैं इसको खोल देती हूँ। तो ये देखिए ये ये जो सेम कलर है ना, येलो वाला कलर, तो ये दोनों एक दूसरे के ऊपर मैं इस तरह से रख दूंगी, यानी कि सीधी साइड अंदर की तरफ चली गई है।
और ये नीचे का लाल वाला हिस्सा निकालूँगी और लाल के ऊपर रख दूँगी। तो यहाँ पर मैंने दो अलग अलग कलर लिए हैं, आप चाहो तो सेम भी रख सकते हो। अब देखो इस तरह से मैंने इसको एक दूसरे के ऊपर अच्छे से रख दिया है। अब इसकी जो ये गोलाई वाला हिस्सा है ना, यहाँ पर सिर्फ हमें सिलाई लगानी है। तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगेगी और इस पैटर्न के ऊपर भी यहाँ से यहाँ सिलाई लगेगी। तो दोनों तरफ यानी कि जो गोलाई वाला हिस्सा है बस वहीं पर मैंने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगने के बाद ये देखिए ये इसे हम खोल देंगे। खोलने के बाद देखो ये सिलाई वाला हिस्सा और ये सीधी साइड वाला हिस्सा है। तो सीधी साइड वाला हिस्सा ऊपर की तरफ रखा है और ये येलो पैटर्न भी खोल दूंगी और इसका सिलाई वाला हिस्सा ऊपर की तरफ रखना है इस तरीके से, मतलब दोनों पैटर्न की सीधी वाली साइड अंदर की तरफ रहेगी। इसको अच्छे से मिलाकर रखेंगे। मिलाने के बाद अब देखो हम यहाँ नीचे की तरफ एक सिलाई लगेगी और यहाँ ऊपर की तरफ एक सिलाई लगेगी, दो सिलाई लगानी है। तो यहाँ से शुरू करते हैं। तो बस एक क्वार्टर इंच यानी पाव इंच का मार्जिन लेते हुए हमें सिलाई लगानी है। अब यहाँ पर जब हम आते हैं तो इस सिलाई को बीच में से इस तरह से खोलना है, ऊपर की और नीचे की दोनों सिलाई बीच में से खोलकर हम सिलाई लगाएंगे। तो ये सिलाई लगा दी। अब नीचे की तरफ। तो
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में ये वाला बेल बटन दबाइए ताकि हर एक वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है।
ओके, तो ये दोनों सिलाई लग चुकी है। सिलाई लगने के बाद अब हम इसको सीधे में पलट देंगे। यहाँ पर ये उंगलियों का खेल है, बस उंगलियों से इसे देखिए, वीडियो में आप देख सकते हो, उंगलियों से इसे अंदर की तरफ डालकर ये वाला हिस्सा, अंदर का हिस्सा बाहर निकालना है। तो बस ये कुछ ही सेकंड में पलट जाएगा। अब पलटने के बाद देखो ये इस तरह से तैयार है। अब इसे ना आयन करके लेंगे। तो आयन कैसे, मतलब आप किसी कपड़े के ऊपर रख कर कीजिएगा। ये बस मैंने वीडियो में दिखाने के लिए मशीन के ऊपर ही आयन करके लिया है। आयन करते वक्त नीचे की तरफ कोई कपड़ा रखिएगा। आयन करने के बाद मैंने इसको खोल दिया है और ये देखिए इसका लुक बहुत ही सुंदर आया है। इसे आप दोनों साइड से पहन सकते हो, लेकिन अभी भी इसमें इलास्टिक लगाना बाकी है। तो इलास्टिक का नाप कैसे लेना है, अगर बड़े हो या बच्चे हो, सभी के लिए यही मेथड रहेगा। तो बस उंगलियों के ऊपर आपको घुमाना है इलास्टिक और बस इस तरह से आपको इलास्टिक नापना है। बच्चों के लिए ले रहे हो तो बच्चों के हाथ से नापना है। तो ये दो पीसेस हमें इलास्टिक के निकालने हैं सेम। अब अगर आप नाप कर लेना चाहते हो तो ये देखिए, ये पौने सात इंच बड़ों के लिए रखिएगा और बच्चों के लिए आप साढ़े पाँच से छः इंच रखिएगा। तो इस तरीके से बस हमें इलास्टिक को नाप कर लेना है। अब इलास्टिक लगाना कैसे है, तो ये देखिए इसकी दोनों साइड खुली है, तो बस इस खुली साइड को अंदर की तरफ इस तरह से मोड़ देना है।
ठीक है, तो ये देखिए इस तरह से बस क्वार्टर इंच, ज़्यादा नहीं मोड़ना, क्वार्टर इंच ही अंदर की तरफ हम इसको डालेंगे और ऊपर से हम थोड़ा सा नाखून से इसे प्रेस करेंगे तो ये कपड़ा बैठ जाता है, क्योंकि ये कॉटन होता है। इस साइड से भी सेम हमें वैसा ही करना है। ये देखिए ये जो कपड़ा है इसके किनारे हैं, बस किनारे को अंदर की तरफ डाल कर लेंगे। क्वार्टर यानी सिर्फ पाव पाव इंच कपड़ा अंदर की तरफ डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। डालने के बाद इसे भी मैंने नाखून से प्रेस करके ले लिया। अब बस इसके अंदर इलास्टिक डालना बाकी है। तो जो इलास्टिक हमने कट करके रखा था बस उसको भी हम थोड़ा-थोड़ा ही अंदर डालेंगे, ज़्यादा अंदर नहीं डालेंगे। एक क्वार्टर क्वार्टर इंच अंदर डालेंगे। और एक बात, इलास्टिक आप अच्छे क्वालिटी का यूज़ कीजिएगा, क्योंकि अगर पतला इलास्टिक है, लो क्वालिटी का है तो सिलाई लगने के बाद वहाँ से वो टूट जाता है। तो अच्छे क्वालिटी का इलास्टिक यूज़ कीजिएगा। तो देखिए इस और भी मैंने इलास्टिक अंदर की तरफ डालकर यहाँ से मैंने सिलाई लगा दी। अब इलास्टिक के ऊपर सिलाई लगाते समय आप डबल सिलाई लगाइएगा, मतलब आगे पीछे करके धागा लॉक करके सिलाई लगाइएगा। तो देखिए दोनों साइड में इलास्टिक लग चुका है। और अब हम फिनिशिंग की सिलाई मतलब ऊपर और नीचे से किनारे से एक एक सिलाई लगाएंगे। ये ना भी लगाओ तो भी चलेगा, लेकिन अगर लगाते हो तो ये मास्क, अ, फेस के ऊपर बहुत अच्छे से बैठता है। तो ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ किनारे से मैंने सिलाई लगा दी है और मास्क हमारा रेडी है। एंड ये आप देख सकते हो जहाँ पर हमारी नाक आती है वहाँ पर इसका बहुत ही अच्छा से शेप क्रिएट हो रहा है। जब आप इसे पहनते हो तो नाक के ऊपर ये बिल्कुल भी चिपक कर नहीं बैठता, बहुत ही अच्छी रूम बनाए रखता है जिससे आपको सांस लेने में बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होती। तो आप भी इस मास्क को जरूर बनाइएगा। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक करना मत भूलना, अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। Bye bye.